Hello everyone, देखिए यहाँ पे PATNA UNIVERSITY का थर्ड मेरिट लिस्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। ये जो है वो आपका यूजी रेगुलर है, अभी वोकेशनल का भी मैं दिखा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका थर्ड मेरिट लिस्ट आ गया है और इसमें कहा जा रहा है कि आपके दो हज़ार के अराउंड जो है वो सीट्स खाली हैं। यहाँ पे मैं दिखाऊंगा कि आपको जो है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो छः सौ तिरासी हैं। वोकेशनल के भी कुछ स्टूडेंट्स होंगे। तो यहाँ पे आपका सोलह से अट्ठारह के बीच, सोलह अगस्त से लेकर अठारह अगस्त के बीच में जो है वो एडमिशन करवाना है। जिन स्टूडेंट्स को जो है जो कॉलेज वगैरह मिला है तो वहाँ से जो है आप जाकर जो है वो एडमिशन वगैरह जो है वो करवा लेंगे। और रही बात सीट्स के बारे में, देखिए कई सारे स्टूडेंट्स भी पूछ रहे थे क्या मतलब कि 4th लिस्ट भी आएगा, Spot Round भी मतलब होगा कि नहीं होगा। देखिए सीट काफ़ी कम रह जाती है, मतलब कि दो सौ तीन सौ समझ लीजिए, उसके बाद जो है वो Spot Round होगा। अब मान लीजिए इसी में जो है वो सीट बढ़ा ही नहीं और काफ़ी सीटें जो हैं वो खाली रह गई, अराउंड थाउजेंड में थाउजेंड नंबर ऑफ सीट्स जो है वो खाली रह जाती हैं। तो उस परिस्थिति में जो है वो हम लोग मान सकते हैं कि आपका जो है वो फिर से 4th मेरिट लिस्ट आ जाएगा, ठीक है। वही बातें हैं। फिर उसके बाद जो है वो हम लोग देखेंगे कि क्या आपका नेक्स्ट जो लिस्ट आएगा कि नहीं आएगा। फिलहाल थर्ड मेरिट लिस्ट आ गया है, इसमें जो है वो आप लोग सोलह से अठारह के बीच में एडमिशन ले सकेंगे। और इसमें जो है वो आप लोग वही सब जो चीज़ें हैं, ने, नेम वगैरह दिया हुआ है, फिर आपका अलॉटमेंट कोर्स है और उसके बाद जो है वो आप कॉलेज कौन सा है, कोर्स कौन सा है, सब्जेक्ट कौन सा है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा आप वोकेशनल का देख लेते हैं। सो गाइस ये जो है हम लोग आपका थर्ड मेरिट लिस्ट देख रहे हैं यूजी वोकेशनल का, देखिए। और यहाँ पे ज़्यादा स्टूडेंट्स का नाम नहीं है आ, मुझे दिख रहा है। अराउंड आपके कह सकते हो कि हंड्रेड स्टूडेंट है, hundred and three, hundred and three students का जो है वो नाम आ, जो है वो देखा जा रहा है। और इस तरीके से जो है इन्हें सब्जेक्ट और कॉलेजेस वगैरह और ये सब जो प्रेफरेंस किस तरीके से जो है वो हुआ है और कैसे जो है वो आपके सब्जेक्ट जो है वो मिले हैं। जो भी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे भी वही बातें लागू होंगी कि आप जो है वो सोलह से अठारह अगस्त तक जो है वो डेट बताया जा रहा है कि इतने जो है वो यहाँ पे जाकर कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में कल तो I think मतलब संडे ही है, कल तो संडे है, फिर आपका फिर फिफ्टीन, फिफ्टीन अगस्त आ जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा जो है वो उसके बाद आ, आ, कह सकते हो कि रेगुलर जो है वो क्लासेस चलेंगी, मतलब ऑफिसेज वगैरह चलेंगी, तो उसमें जो है वो आप लोग एडमिशन जाके करवा लेंगे। देखिए यही जो है वेबसाइट पे जो है वो आप लोग जाकर देख सकते हैं, लॉगिन वगैरह जो है वो करके, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे हम लोग, यहाँ पे आप लोग को एक चीज़ दिखा दूँ, यहाँ पे थर्ड काउंसलिंग जो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए वो सोलह, सत्रह और अठारह अगस्त को जो है वो होगी। इसी दिन जो है वो जाकर आप लोग दे दीजिएगा। देखिए सीट ज़्यादा खाली रहेगी तो उसके बाद हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि 4th मेरिट लिस्ट आए और काफ़ी कम आएगा, मतलब कि आ, कह सकते हो कि आ, सीट काफ़ी कम रह जाता है, तो उसके अनुरूप जो है वो आपका आ, कह सकते हो कि Spot Round एडमिशन होगी। फिलहाल देखिए क्या चीज़ें होती हैं और थर्ड मेरिट लिस्ट आ चुका है, तो अपना जो है वो नाम चेकआउट जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you in the next one.